सहेंद्र सिंह जी।
राधा
गुरुदेव राधा वल्लभ श्री हरिवंश प्रणाम। गुरुदेव भगवान, मैं रामायण पढ़ता हूँ तो भगवान ram में मन जाता है, गीता जी पढ़ता हूँ तो भगवान श्री कृष्ण में प्रीति हो जाती है, शिव पुराण पढ़ता हूँ तो भोले बाबा में प्रीति हो जाती है। जब से आपका सत्संग दो साल से सुन रहा हूँ तो राधा रानी में प्रीति बढ़ रही है।
किस किसका है आपका?
गुरुदेव आप बताएँ कि मैं क्या करूँ, जिस किसको भजूं?
अभी प्रीति किसी से नहीं हुई है, रुचि है। हम जिधर दृष्टि डालते हैं तो जैसे शिव में रुचि हो जाती है, ram में रुचि हो जाती है, वैसे भोगों में भी हो जाती है, वैसे संसार में भी हो जाती है। बात समझ रहे हैं? अंदर से देखना, वैसे राग द्वेष में भी हो जाती है। मतलब अभी कोई भी स्थिति नहीं है उसकी। वो जहां जैसा सामने दृश्य आया उस पर लुभायमान हो जाता है। भागवती का आया तो भागवतिक लुभायमान हो गया, सांसारिक आया तो सांसारिक। तो अभी कोई प्रशंसनीय विषय नहीं आया है। हाँ, जब हमारे अंदर ये वृत्ति आ जाए, नारायण हरिभजन में ये पांचों न सुहात, विषय भोग, निद्रा, हंसी, जगत प्रीति, बहुबात, फिर जो रुचि पैदा हो इसके बाद थोड़ा आदरणीय बात अब आती है। पहले हमारे अंदर इनमें अरुचि होनी चाहिए। अगर भोगों में अरुचि नहीं, शरीर की विलासिता में, आराम विश्राम में अरुचि नहीं, तो अभी प्रीति नहीं आई है। जब प्रभु के चरणारविंद की लगन लगती है ना, तो नहीं खान पान ते भावे है, नहीं कोमल वसन सुहावे है, सब विषय लगे ते खारा है, हरियासिक का मगन्यारा है। ब्रह्मादिक के भोग सब विषसम लागत ताही, नारायण ब्रजचंद की लगन लगी है जाए। जब भगवान में प्रीति हो जाएगी तो वो कोई भी भगवान का नाम रूप हो, एक ही भगवान है, दो भगवान नहीं है। पर वो प्रीति का स्वरूप यही है कि देह की विलासिता, मन का मनोरंजन, ये हटना चाहिए। अगर ये नहीं हट रहा है तो हम प्रीति नहीं कह सकते। हाँ, प्रेम का यही लक्षण है कि उसको फिर और कुछ अच्छा नहीं लगता जिससे प्रीति हो जाती है। इसीलिए गोस्वामी जी ने बहुत सहज ढंग से मांगा भगवान से प्रीति, कामी ही नारी प्यारी और लोभी जिम प्रिय। हाँ, अनायास बिना प्रयास के निरंतर स्मृति बनी रहती कामी की कामिनी में। कंजूस लोभी की धन में अनायास बिना प्रयास स्वाभाविक चिंतन बना रहता है। हे ram जी, आपका ऐसे चिंतन होने लगे जैसे कामी कामिनी का, लोभी धन का, ऐसे प्रभु आपका चिंतन। आप हमें ऐसे प्यारे लगे कि हम सहज में आपका चिंतन करते रहे, प्रयास करने की जरूरत न पड़े। जहां महत्व बुद्धि होती है वहीं प्रीति होने लगती है। प्रीति का उदय शरीर की विलासता को मिटा देता है। जैसे इसमें विषय भोग, तो जब हमारा मन प्रभु के चरणारविंद के सुख में लग गया तो उसे विषय भोग कैसे अच्छे लग सकते हैं? जैसे निर्मल मृदु शीतल अद्भुत सरोवर के प्राप्त होने के बाद गंदे गड्ढों की याद नहीं आती। हमारी प्यास निर्मल उज्जवल मृदुल भगवान के नाम रूप से अब बुझ रही है। जो जन्म जन्मांतर से हम विषय भोगों को भोगते रहे, कभी शांति नहीं मिली। आज हमको जो सुख मिलने लगा, अब इस सुख का परिचय है कि फिर सांसारिक कोई भोग विलासता का सुख आपको आकर्षित न कर पावे। और नींद, नींद का भी एक सुख है, तमोगुणी सुख है। कई कई घंटे लोग सोते रहते हैं और उसको सुख समझते हैं। जो भगवान की लगन से युक्त हो जाता है उसको ये निद्रा रूपी दोष सताते नहीं है। सही पूछो तो आखिरी में खत्म ही हो जाती है। जब गुणातीत अवस्था आती है तो रात दिन, अब उसे नींद प्रिय नहीं, नींद जानते हो क्यों विश्राम लगता है नींद में? संसार का चिंतन छूट जाता है। पांच घंटे छह घंटे सोए तो एकदम बेसुध हो गए, संसार का चिंतन नहीं हुआ, तो आप एकदम फ्रेश, एकदम शक्तिवान अनुभव करते हैं इंद्रियों को। तो ऐसे अगर जागृत अवस्था में संसार का चिंतन छोड़ दिया जाए, जैसा सुषुप्ति अवस्था में हुआ, और जागृत अवस्था में ऐसे हम प्रभु के चिंतन में कि संसार की याद नहीं आई, तो बोलो कितना पावर आएगा इंद्रियों में, कितनी आध्यात्मिक शक्ति जागृत होगी। जब तमोगुण नींद में हमारी इंद्रियां बलवान हो जाती, संसार का चिंतन ना होने के कारण लीन हो गई मन सहित, तो हम जब जगे तो आया कि यार आज बहुत सुखपूर्वक सोए और नवीन चेतना लगती है। तो ऐसे ही अगर हमारा मन और हमारी इंद्रियां भगवान में लग गई, तो जो तमोगुण जनित विश्राम में इंद्रियों को तेज और बल मिला, उसे अनंत गुना बढ़कर तेज और बल भगवान के चिंतन में डूबने से मिलता है। तो विषय भोग और निद्रा और हंसी मजाक संसार का मनोरंजन भक्त को नहीं भाता। उसके तो हृदय में एक पीड़ा पैदा हो जाती, कब मिलेंगे प्रभु, कैसे मिलेंगे प्रभु, अभी तो मैं नीच प्रवृत्ति का हूं, कहाँ सच्चिदानंद भगवान, कहाँ मैं अधम, कोई कृपा कर दे, कोई मार्ग बता दे। वो अंदर ही अंदर रोता है, कैसे प्रभु प्राप्त हो, तो उसे हंसी मजाक सुनाई देगा है? उसके हृदय में तो आग लग गई।
कभी कभी होता है जो है कि जीवन निकला जा रहा है, अब जो है शरीर बड़ी मुश्किल से मिला है जो है मनुष्य शरीर।
पर पर अभी सही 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 ढंग से जब होगा ना तो कभी कभी नहीं होगा, निरंतर रहता है। <laughs> आज सत्संग में बताया था भाई जी महाराज प्रेम दर्शन में लिखते कि कोई कवि कहता है कि शायद इसको ही इश्क कहते हो, जैसे कोई दिल को मसला करे। अपने प्रभु की याद में एक अद्भुत पीड़ा है, और उस पीड़ा के मिटाने की चाह हुई कि दरस बिन दुखन लागे नयन।
अब आप मिलो तो चैन मिले, नहीं तो त्रिभुवन में कोई हमें अब चैन नहीं मिलने वाला। तो उसे हंसी कैसे आ सकती है? विषय भोग, निद्रा और हंसी और जगत प्रीति, संसार के रिश्ते संबंध सब उसे अंदर से कड़वे लगने लगते हैं। बाहर से तो व्यवहार वैसे ही करता है, ममता रहित व्यवहार उसका होता है उस महात्मा का, जो भगवत अनुराग प्रीति का जिसके हृदय में प्रादुर्भाव हो गया, तो उसको कोई सांसारिक संबंध प्रिय नहीं लगता, पर वो प्रियता का व्यवहार करता है ममता रहित होकर के। तो जगत प्रीति उसके अंदर रह नहीं जाती। और बहुबात, बहुत बातें बनाना उसको अब अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वो सोचता है कम से कम बोलूं और खूब नाम जप करूं। नाम में अधिक प्रीति होने के कारण फिर तो ये लक्षण जहां आए, विषय भोग निद्रा हंसी जगत प्रीति बहुबात, जहां इनका त्याग हुआ तब भगवान में प्रीति हुई। और जहां प्रीति हुई तो भगवान विवश है, प्रेमाधीन भगवान को कहा गया ना, बस उसके हृदय में भगवान प्रकाशित हो जाते हैं, उसके नेत्रों में भगवान बस जाते हैं। इसलिए जिस भी भगवान में हमारी रुचि हो जाए,
अब तो राधा में बहुत हो गई।
हाँ तो फिर बड़ी कृपा, श्री जी की बड़ी कृपा। हाँ, भगवान शंकर की आराधना का फल है हरि की भक्ति, और हरि की विशेष कृपा जब होती, लाल रंगीलो गाइए ताते प्रीति रंगीली पाइए। जब श्री कृष्ण अत्यंत प्रसन्न होते हैं तब राधा नाम में प्रीति, राधा किशोरी के चरणारविंद की शरणागति प्राप्त होती है। ये प्रेम का साक्षात समुद्र का सार रूप से लाडली जो है, प्रीति मूर्तिमती रस सिंधो सार संपदि विमला वैदग्धि नाम हृदयम काचन वृंदावनाधिकारिणी जयति। लालजू के हृदय के प्रेम समुद्र का सार रूप श्री लाडली जू वृंदावनाधीश्वरी सांद्रानंद घन प्रेम मूर्ति किशोरी है। वृंदावन रजरानी की कृपा से, रसिकों की कृपा से इनका परिचय होता है, और इनका परिचय हो गया तो सब कुछ प्राप्त हो गया, क्योंकि भगवान का नाम है प्रेमाधीन। जहां प्रेम आया तो भगवान अधीन होकर संग ही संग डोलते हैं। तो प्रेम का मूर्तिमान स्वरूप किशोरी जो है, जब ये कृपा करती है तो उपासक के हृदय में निर्मल प्रेम का उदय होता है। निर्मल प्रेम आया कि भगवान अधीन हो गए उसके। समझ पा रहे? खूब नाम जप कीजिए और हर भगवान के चरित्र गाइए जो तुम्हारा मन कहे, और सबका फल मांगिए कि किशोरी जी के चरणों में प्रेम हो जाए। बस बात बन गई। एक जगह कहीं आसक्ति कर लो तो सब। अब जैसे अपने पति में प्रेम होने के कारण पत्नी उनकी माँ सास से भी प्यार करती है, ससुर से भी प्यार करती, देवर से भी प्यार करती, नंद का भी सम्मान करती, अतिथि का भी सम्मान, पर वो किसी से प्यार नहीं करती। वो सिर्फ इसलिए ऐसा करती है कि उसके पति के प्रियजन हैं और ये देखकर पति अत्यंत प्रसन्न होगा, बस।
ऐसे ही हम चयन करें अपने हृदय में आराध्य देव का, और सबकी वंदना, सबको नमस्कार, सबकी जय जयकार, और उसका फल मांगे कि हमारे प्रभु जिनको हमने वर्ण किया है, जो नाम रूप हम चाहते हैं, वो प्रभु प्रसन्न हो जाए। जैसे विनय पत्रिका जो में श्री गोस्वामी तुलसीदास जी ने सबकी वंदना की और सबका फल यही मांगा कि आप प्रसन्न हो और सिया राम जी के चरणों में अनुराग प्रदान करें। ऐसे ही जब तक अनन्य प्रेम जागृत ना हो जाए तब तक जो भी भगवान के लीला चरित्र श्रवण करे, गायन करे, पूजन करे, पर सबका फल मांगे अपने आराध्य देव की प्रियता, किशोरी जी के चरणों में प्रेम हो जाए, ऐसा सब हम पर कृपा करे तो वही बात उसकी अनन्यता में बदल जाएगी। समझ पाए आप?